नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच ऐसे फूड के बारे में जो कि आपको प्रेगनेंसी में रोज़ाना यानी कि डेली खाना चाहिए, क्योंकि ये प्रेगनेंसी सुपर फूड है। देखो, प्रेगनेंसी के दौरान हमें बहुत ज़्यादा क्रेविंग होती है, कभी खट्टा खाने की, कभी मीठा खाने की, कभी नमकीन खाने की, कभी ईंट, चूना, पत्थर, कच्चा चावल या फिर उल्टे सीधे चीज़ खाने की बहुत क्रेविंग होती है। कई बार हमें मीठा खाने की क्रेविंग बहुत ज़्यादा होती है, तो ऐसे में हम चॉकलेट, कोई भी मिठाई या फिर आइसक्रीम वगैरह कुछ भी खा लेते हैं, जिससे कि हमारे मीठे की क्रेविंग ख़त्म हो जाए। या फिर कभी आपको चटपटा तीखा खाने का मन करता है तो आप ऐसे में बाहर का चाट पकौड़ा, फास्ट फूड खा लेती हैं। या फिर आ, हमें कई बार पिज़्ज़ा, बर्गर इस टाइप की चीज़ों की भी क्रेविंग होती है। तो क्रेविंग की बात हो गई, लेकिन प्रेगनेंसी है तो कई बार हम उल्टा सीधा खा भी लेते हैं। लेकिन देखो, कुछ चीज़ें होती हैं जो कि आपको प्रेगनेंसी में रोज़ाना खाना चाहिए, आप डेली खा सकती हैं, तो उन चीज़ों के बारे में ही जानते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मॉर्निंग में खाने के बारे में। वैसे तो आप कभी भी खा लीजिए, लेकिन मॉर्निंग में नॉर्मली कहा जाता है कि सुबह उठते ही सबसे पहले बादाम खाना चाहिए, रात में भीगा हुआ, और सुबह उसको छिलका उतार के खा लीजिए, क्योंकि बादाम ना काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। कहा जाता है कि इससे दिमाग काफ़ी तेज़ हो जाता है, तो बादाम खाने से आपका दिमाग भी तेज़ होगा, आपके बच्चे का दिमाग भी तेज़ होगा। साथ ही साथ इसमें आपको iron, calcium, protein, magnesium, manganese, copper, zinc वगैरह और भी बहुत सारे पोषक तत्व मिलते हैं। इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान आपको बादाम खाने के लिए सलाह दी जाती है। तो प्रेगनेंसी में रोज़ाना बादाम खाने की आदत डाल लीजिए और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। बादाम के साथ साथ ही आप अखरोट खा सकते हैं, किशमिश, अंजीर, खजूर, काजू, पिस्ता, जो भी ड्राई फ्रूट आपके पास आप उनको खा सकते हैं, लेकिन रोज़ाना आपको बादाम ज़रूर खाना है। इसके बाद देखिए, जो दूसरा सुपर फूड है जो कि आपको ज़रूर खाना चाहिए वो है दूध। देखो, दूध आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, ये तो आपको पता ही होगा। प्रेगनेंसी में आपको दो से तीन बार दूध पीने के लिए कही जाती है, क्योंकि कहा जाता है कि दूध संपूर्ण आहार होता है। तो दूध में जितने भी पोषक तत्व होते हैं ना, आपको सब मिल जाते हैं। देखिए, दूध की जो सबसे बड़ी खासियत होती है वो है प्रोटीन और कैल्शियम। नॉर्मली कैल्शियम आपके बच्चे के हड्डियों के विकास के लिए काफ़ी ज़रूरी है, बच्चे की हड्डियाँ मजबूत बनती हैं। साथ ही साथ आपको भी कमर में दर्द की प्रॉब्लम हो जाती है ना, क्योंकि आपका बच्चा आपके शरीर से ही कैल्शियम लेता है, तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है, तो ऐसे में आपको कमर में दर्द की शिकायत हो जाती है, घुटने में दर्द या फिर बॉडी में पेन रहता है, तो वो कैल्शियम की कमी की वजह से हो जाता है। तो आपको इस वजह से दूध पीना चाहिए। बाकी आपको डॉक्टर सप्लीमेंट भी देती है ना, आ, कैल्शियम की गोलियां देती हैं लेने के लिए, वो इसलिए देती हैं क्योंकि काफ़ी ज़रूरी है। इसके अलावा प्रोटीन, तो देखिए प्रोटीन आपके बच्चे की मांसपेशियों के लिए काफ़ी ज़रूरी है। बच्चे का वजन ठीक हो, बच्चे का विकास अच्छे से हो, उसकी मांसपेशियां स्ट्रांग बने, इसके लिए प्रोटीन ज़रूरी है। और प्रोटीन आपके लिए भी ज़रूरी है क्योंकि भाई आपकी मांसपेशियां भी स्ट्रांग होना ज़रूरी है। तो ये दो चीज़ें आपको दूध से अच्छी मात्रा में मिल जाती हैं। बाकी आप दूध से बनी चीज़ें ले सकते हैं, चाहे दही हो, चाहे मक्खन हो, चाहे पनीर हो, चाहे घी हो, ये भी काफ़ी ज़रूरी हैं। और चीज़ वगैरह भी ले सकते हैं, ये भी अच्छा होता है। इसके बाद जो तीसरा सुपर फूड है जो कि आपको प्रेगनेंसी में रोज़ाना खाना चाहिए वो है अंडा। देखिए, अगर आप अंडा खाती हैं तो आप रोज़ाना प्रेगनेंसी में अंडा खा सकती हैं। स्टार्टिंग की प्रेगनेंसी में एक अंडा खाइए, उबला हुआ अंडा, बाद में आप दो अंडा रोज़ाना खा सकती हैं। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो आपको केवल वाइट पार्ट लेना चाहिए और जो येलो पार्ट होता है उसको स्किप कर देना चाहिए, क्योंकि देखिए उससे आपका वज़न काफ़ी बढ़ेगा। नहीं तो नॉर्मली आप एक या दो अंडा तो डेली खा ही लीजिए। अब देखो, अंडा खाने से क्या होता है, सबसे बड़ा फ़ायदा प्रोटीन। प्रोटीन प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़रूरी है, बच्चे के विकास के लिए, वजन के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आपको इससे खनिज और वसा, इसके अलावा बहुत सारे विटामिन मिल जाते हैं, तो अंडा काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, तो आपको रोज़ाना अंडा भी खाना चाहिए। इसके बाद जो नेक्स्ट सुपर फूड है वो है सब्जियां, यानी कि ग्रीन वेजिटेबल्स। अब देखो, एक तो ग्रीन वेजिटेबल होता नहीं, मैं आपको कहूँ पालक खा लो या ब्रोकली खा लो या फिर आप मटर खा लो, बहुत सारे वेजिटेबल्स होते हैं और सभी में आपको बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। तो रोज़ाना अपने डाइट में कोई ना कोई हरी पत्तेदार सब्जियों को शामिल करें। देखो, हरी सब्जियां खाने से आपको बहुत सारे पोषक तत्व मिल जाते हैं, जैसे कि फाइबर। फाइबर लेने से आपका पेट अच्छा रहता है, आपका पाचन तंत्र अच्छा बनता है। प्रेगनेंसी में बहुत समय लोगों को कब्ज की प्रॉब्लम हो जाती है, किसी को गैस बनने की, किसी को एसिडिटी की प्रॉब्लम हो जाती है, तो हरी सब्जियाँ लेने से आपको पेट खराब होने की समस्या नहीं होती, आपका पेट अच्छा रहता है, पाचन तंत्र अच्छा बनता है। इसके अलावा इससे आपको बहुत ही अच्छी मात्रा में आयरन मिल जाती है। आयरन प्रेगनेंसी के लिए कितना ज़रूरी है आपको मालूम ही है, क्योंकि खून की कमी हो जाएगी तो बच्चे के विकास पे असर पड़ता है, साथ ही साथ समय से पहले डिलीवरी होने का खतरा होता है और कई बार नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाती है और आपको भी बहुत सारी परेशानियां होती हैं। इसलिए खून अच्छा होना चाहिए और हरी सब्जियों से आपको अच्छी मात्रा में आयरन मिल जाती है। इसके अलावा कैल्शियम भी मिल जाती है, प्रोटीन भी मिलती है और आपको बहुत सारे विटामिन मिल जाते हैं, जिसमें कि विटामिन सी और विटामिन ए आपको अच्छी मात्रा में मिल जाती है, जो कि आपके बच्चे के लिए काफ़ी ज़रूरी है। विटामिन सी बहुत ज़रूरी है और इसके अलावा ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, जिससे कि आप बहुत जल्दी बीमारियों की चपेट में नहीं आते हैं, आपका हेल्थ अच्छा रहता है, आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग बनता है। इसके बाद देखिए जो नेक्स्ट सुपर फूड है वो है दाल। प्रेगनेंसी के दौरान रोज़ाना आपको एक टाइम दाल ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि दाल एक सुपर फूड है और दाल खाने से आपको बहुत सारे पोषक तत्व मिलते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है प्रोटीन, जो कि आपको दाल से अच्छी मात्रा में मिल जाती है। बच्चे का विकास अच्छा होता है, वज़न अच्छे से बढ़ता है और बच्चे का दिमागी विकास भी अच्छा होता है। तो बहुत सारे तत्व मिलते हैं आपको दाल से, तो दाल खाइए। दाल के अलावा बीन्स, मटर, छोले, सोयाबीन, ये सारे भी दाल में आते हैं, तो आपको इनको भी खाना चाहिए। तो इनमें से आप रोज़ाना कोई सा भी एक चीज़ ज़रूर खाइए। इसके बाद जो नेक्स्ट सुपर फूड है वो है फल। अब देखो, फल तो बहुत सारे होते हैं और सबके अलग-अलग फ़ायदे भी होते हैं, तो मैं केवल आपको एक फल तो नहीं बता सकती कि आप ये एक फल खा लो, लेकिन आ, मौसम के हिसाब से जो भी फल आपको मार्केट में दिखता है आप उनको खा सकते हैं। कुछ फल होते हैं जैसे कि आपका पपीता हो गया, अनानास हो गया, या फिर बहुत ही अधिक मात्रा में अंगूर हो गया, आपको वो नहीं खाना चाहिए, कम खाना चाहिए, मतलब कि अंगूर कम खाना चाहिए, अनानास और पपीता नहीं खाना चाहिए, ठीक है, ऐसा कहा जाता है।
अब जितने भी फल हैं आप सबको खा सकते हैं, लेकिन एक फल होता है एप्पल, तो आपको रोज़ाना एप्पल खाना चाहिए। एप्पल से भी आपको बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं। आप बादाम खाने के बाद एप्पल खा सकते हैं मॉर्निंग में, या फिर नाश्ता करने के बाद आप ग्यारह बजे लगभग एक एप्पल खा सकते हैं। एप्पल आपकी प्रेगनेंसी के लिए काफ़ी ज़रूरी है, तो रोज़ाना एक एप्पल ज़रूर खाइए। और एप्पल खाने से आपको फाइबर मिल जाता है, कैल्शियम, आयरन, इसके अलावा विटामिन ए और विटामिन सी अच्छी मात्रा में मिल जाती है और भी बहुत सारे पोषक तत्व आपको एप्पल से मिलते हैं। तो आप रोज़ाना एक सेब ज़रूर खाइए। केला में पोटेशियम अच्छी मात्रा में होता है जो कि प्रेगनेंसी के लिए इंपॉर्टेंट है, और केला में और भी बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, तो इस वजह से आपको रोज़ाना एक केला भी खाना चाहिए। और आपको ये भी कोशिश करना है कि आप अपने खाने में रोज़ाना एक खट्टे फल को ज़रूर शामिल करें, जैसे कि संतरा है या फिर आपका नींबू है, ठीक है, या फिर कीवी है और स्ट्रॉबेरी है, मतलब कि जो भी खट्टा फल है ना, आप उनको अपने खाने में ज़रूर शामिल कीजिए, क्योंकि ये भी सुपर फूड होता है। क्योंकि अगर आप संतरा खाते हैं तो संतरा से आपको फोलेट मिल जाता है जो कि आपके बच्चे के दिमागी विकास के लिए ज़रूरी है, और इससे बच्चे को तंत्रिका तंत्र से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं होती है। विटामिन सी मिल जाती है जो कि आपके शरीर में आयरन को अवशोषित करती है और भी आपको बहुत सारे फायदे पहुंचाती है। इसके अलावा इससे आपको फाइबर अच्छी मात्रा में मिल जाती है जिससे कि आपका पेट अच्छा रहता है। तो संतरा खाने के भी बहुत सारे फायदे होते हैं। तो इसीलिए रोज़ाना आपको प्रेगनेंसी में कम से कम दो फल ज़रूर खाना चाहिए, जिसमें कि एक खट्टा फल हो और एक एप्पल हो या फिर आपका अनार हो या फिर आपका केला हो, इस टाइप का चीकू वगैरह, ठीक है। तो इस तरीके से आप प्रेगनेंसी में जितने भी ज़रूरी पोषक तत्व होते हैं सबको ले लेते हैं और आराम से आपके बच्चे का विकास होता है। बाकी तो रोटी, चावल, दलिया, ओट्स ये तो हमारे अनाज हैं जिनको कि हम रोज़ाना खाते हैं, तो ये तो हम खाएंगे ही। बाकी और कौन-कौन सी चीज़ें खानी मैंने आपको बता दिया, तो इनको ज़रूर खाइएगा, अपने खाने में शामिल कीजिएगा। बाकी मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।